नमस्कार, जय हिंद। Itihas vimarsh में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपसे Itihas vimarsh में जो चर्चा करने वाला हूँ वह है BA first year और BSc first year की परीक्षाओं के संबंध में। जीवाजी विश्वविद्यालय द्वारा इसका time table घोषित कर दिया गया है और आगामी दिनों में ये परीक्षाएँ होने वाली हैं जुलाई माह में। ये परीक्षाएँ संपूर्ण होंगी जुलाई और अगस्त माह में, क्योंकि इस वर्ष हम देख रहे हैं अभी चुनाव भी हैं, पंचायत के चुनाव हैं, फिर नगर निकाय के चुनाव हैं, साथ ही साथ जो पीजी की क्लासेज हैं उनकी परीक्षाएँ चल रही हैं इस समय। तो इन सबको देखते हुए परीक्षा का time table थोड़ा विलंब से घोषित किया गया है, लेकिन परीक्षा का time table आ गया है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बीकॉम फर्स्ट ईयर की परीक्षाएँ अभी पिछले ही दिनों संपन्न हुई हैं। इस वर्ष जो परीक्षाएँ हो रही हैं इनमें थोड़ा तकनीकी ऐसी व्यवस्था की गई है जो थोड़ा सा बच्चों को समझ में शायद नहीं आए। कुछ बच्चे मुझसे कह रहे थे कि हमें time table समझ में नहीं आ रहा, हमारा पेपर कब है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इस वर्ष जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू हुई है, उस शिक्षा नीति के अंतर्गत major, minor, open elective, vocational, field project और फाउंडेशन की परीक्षाएँ होनी है। और इन पेपर्स के संदर्भ में ये संपूर्ण जो time table आप देख रहे हैं, ये time table देखिए आप, ये time table है, ये time table जो आप देख रहे हैं इसमें इनको इस तरह से व्यवस्थित किया गया है जिससे किसी भी बच्चे को कोई परेशानी नहीं हो। सबसे पहले BA first year का हम time table की चर्चा कर लेते हैं। ये परीक्षाएँ 4 जुलाई से प्रारंभ होने वाली हैं, जैसा कि विश्वविद्यालय ने time table घोषित किया है। और इन परीक्षाओं का समय रहेगा सुबह 10 बजे से 1 बजे के बीच में। हम आगे बातचीत करें उससे पहले मैं आपको एक महत्वपूर्ण सूचना ये देना चाहूंगा कि जो हमारे मुख्य प्रश्न पत्र हैं, जैसे मेजर, माइनर और ओपन इलेक्टिव सब्जेक्ट, इनकी परीक्षा जो आपकी होगी ये 3 घंटे की होगी। इसमें आपको 3 घंटे का समय मिलेगा परीक्षा करने के लिए, परीक्षा देने के लिए। और जो फाउंडेशन की परीक्षा है या वोकेशनल कोर्स से संबंधित जो परीक्षा है उसके लिए आपको केवल 2 घंटे का समय मिलेगा। जो मुख्य पेपर हैं आपके मेजर, माइनर और ओपन इलेक्टिव वाले, वैकल्पिक विषय वाले, इनमें आपको एक कॉपी मिलेगी। उस कॉपी में आपको सारे क्वेश्चन जो हैं वो हल करने हैं। जैसा कि मैंने इस वीडियो में आपको पहले बताया कि परीक्षा का पैटर्न कैसा रहने वाला है इस वर्ष फर्स्ट ईयर के लिए, तो आप इसे जरूर देखें। इसमें आपको सारी व्यवस्था मैंने क्रम से बताई है कि किस प्रकार से आपके क्वेश्चन का स्वरूप रहने वाला है, कैसे क्वेश्चन आएँगे आपके लिए, अति लघु उत्तरी लघु उत्तरी, दीर्घ उत्तरी किस प्रकार से होंगे, उनको कैसे फिल करना है, कितने नंबर के होंगे, वो सारी चीज़ें इसमें हैं। आप इस वीडियो को देखिए। और इससे रिलेटेड दो एक वीडियो मैंने और भी दिए हैं, आप चाहें तो Itihas vimarsh में जाकर उनको देख सकते हैं। तो जो मुख्य विषय हैं आपके, जैसे मेजर विषय है उसके दो पेपर, माइनर है उसका एक पेपर, और ओपन इलेक्टिव या वैकल्पिक विषय जो आपका है उसका एक पेपर होगा। अब यहां थोड़ा सा जो बच्चों को कंफ्यूजन है time table देखने में, हमने जो देखा है time table देखिए आप इसको, स्क्रीन पर ये time table है। तो time table में मेजर सब्जेक्ट के आपको ये time table दिया गया है। क्योंकि मेजर पेपर जो आपका है, जो भी आपने लिया हो, चाहे आपने पॉलिटिकल साइंस लो लिया हो, हिस्ट्री लिया हो, या सोशलॉजी लिया हो, हिंदी लिटरेचर, इंग्लिश लिटरेचर लिया हो, या कोई भी जो सब्जेक्ट आपने लिया है, उसके दो पेपर होंगे आपके मेजर के। ये time table में आप देखिए, ये time table दिया हुआ है मेजर सब्जेक्ट का कि इसमें दो पेपर होंगे। पहले पेपर के लिए जो उन्होंने डेट दी है वो उनतीस सात दी है, जो आपको नहीं, मैं ये ओपन इलेक्टिव वाली डेट बता रहा हूं। पहले पेपर के लिए आपको BA first year के लिए जो डेट दी है वो चार सात यानी चार जुलाई 2022, ये ये time table देखिए आप, चार जुलाई 2022 को आपका मेजर सब्जेक्ट का पेपर होगा। और इसी में पंद्रह जुलाई 2022 को, चार जुलाई 2022 और पंद्रह जुलाई 2022 को आपके मेजर सब्जेक्ट के पेपर होंगे। इसके अलावा 16 जुलाई 2022 और 18 जुलाई 2022 को भी आपके मेजर सब्जेक्ट होंगे। ये time table आप देखिए, इसमें सारे विषय आपको दिखाए जा रहे हैं। आप चाहें तो इनको जीवाजी विश्वविद्यालय की साइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं या अपने महाविद्यालय से भी देख सकते हैं जहां आपका परीक्षा सेंटर है। रेगुलर और प्राइवेट दोनों विद्यार्थियों के लिए ये time table ऐसा ही रहने वाला है। तो ये आप देखिए, ये चार जुलाई, पंद्रह जुलाई, सोलह जुलाई और अठारह जुलाई, इनको आपके मेजर सब्जेक्ट के पेपर होंगे। अब मेजर सब्जेक्ट किसने कौन सा लिया ये आपको तय करना है, और जब आपके मेजर सब्जेक्ट के पेपर हों, इन चार डेट्स में ही आपके मेजर पेपर होंगे, चाहे जो भी आपने लिए हो, इसमें सारे दिए हैं। और उसके बाद देखिए ये है आपके माइनर सब्जेक्ट के पेपर की डेट। तो माइनर सब्जेक्ट जिन बच्चों ने लिया है उनके लिए है 20 जुलाई, 22 जुलाई। ये 20 और 22 जुलाई में आपका माइनर सब्जेक्ट का पेपर होगा। जो भी आपने माइनर सब्जेक्ट, क्योंकि माइनर में केवल एक पेपर होना है, इसलिए आप इसको विशेष रूप से ध्यान दें कि ये माइनर पेपर का आपका 20 और 22 जुलाई है। अब हम देखें ओपन इलेक्टिव ओपन इलेक्टिव, ये ओपन इलेक्टिव की जो डेट है, क्योंकि ओपन इलेक्टिव में भी एक पेपर होना है, वो चाहे फिर हम सोशलॉजी को हमने ओपन इलेक्टिव लिया है या हिस्ट्री को लिया है या पॉलिटिकल साइंस को, हिंदी को, इंग्लिश को, संस्कृत को, जो भी विषय आपने लिया हो, तो उसमें ओपन इलेक्टिव जो है वो इन डेट्स में होगा। ये डेट्स आप देख लें और इन डेट्स में आपका कौन सा पेपर है उसे आप चेक कर लें, आपको खुद को ये देखना पड़ेगा। या किसी बच्चे ने एनएसएस, एनसीसी या स्पोर्ट्स लिया है, वो भी ओपन इलेक्टिव सब्जेक्ट के रूप में है, सौ नंबर का पेपर है, वो भी आपको लिखना होगा, तीन घंटे का समय मिलेगा। तो ओपन इलेक्टिव के लिए ये समय दिया है उनतीस जुलाई और उसके बाद तीस जुलाई और है एक अगस्त। ये डेट आपको ओपन इलेक्टिव सब्जेक्ट के लिए दी गई है, यानी ओपन इलेक्टिव सब्जेक्ट यदि आपने लिया है तो ओपन इलेक्टिव के लिए आपको ये डेट्स दी गई हैं। इन डेट्स में ही आपको ओपन जुलाई का ओपन जो सब्जेक्ट है उसका पेपर आपको देना होगा। तो आप बिल्कुल इसको कंफ्यूजन ना करें। मेजर सब्जेक्ट जो मैंने आपको पहले बताया है, माइनर सब्जेक्ट जो डेट्स मैंने बताई हैं, और ओपन इलेक्टिव सब्जेक्ट जो भी आपने लिया है। कई बच्चे क्या है ओपन इलेक्टिव को माइनर सब्जेक्ट में खोज रहे हैं या मेजर सब्जेक्ट में खोज रहे हैं, तो वो कंफ्यूजन पैदा हो रहा है, जबकि ओपन इलेक्टिव के लिए time table में स्पष्ट अलग से ही सीट दी हुई है। तो आप उसको देखें, उस प्रकार से अपनी तैयारी करें। अब हम देखते हैं फाउंडेशन कोर्स। ये देखिए time table, इसमें ये फाउंडेशन कोर्स की जो डेट दी है ये है 25 जुलाई और 27 जुलाई, क्योंकि फाउंडेशन में दो पेपर होने हैं। पहला पेपर हिंदी और अंग्रेजी का होगा, ये 100 नंबर का होगा, 50 क्वेश्चन इंग्लिश के आएंगे, 50 क्वेश्चन हिंदी के आएंगे, और ये पेप-, ये क्वेश्चन पेपर आपका पूरा ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। इसमें आपको लिखना नहीं है, इसमें दो घंटे का समय मिलेगा और आपको ओएमआर सीट मिलेगी। इसमें ओएमआर सीट पे आपको जो बबल्स हैं वो काले करने होंगे अपने पेन से ही, और ये ध्यान से काम करना है क्योंकि आपको ओएमआर सीट दूसरी मिलेगी नहीं। तो आपको सीट को खराब नहीं करना है, मोड़ना नहीं है, सफाई से काम करना है। और उसमें कुछ स्थान दिए हैं, वहां अपना रोल नंबर इत्यादि आपको भरना है और उनको नीचे बबल्स जो दिए हैं उनको डार्क कर देना है, जिससे आपका वो मशीन उसको पढ़ ले इस तरीके से। उसमें चार ऑप्शन आपको दिए होंगे, ए बी सी डी, इनमें से कोई एक ऑप्शन सही होगा, उस पर आपको बबल्स को काला करना है। तो ये फाउंडेशन कोर्स के आपके दो दिन पेपर होंगे, एक 25 जुलाई को है और एक 27 जुलाई को है।
अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं वोकेशनल कोर्स की। वोकेशनल कोर्स का भी चूंकि आपका पेपर होना है, तो वोकेशनल कोर्स का आपका टाइम है 3 अगस्त और 4 अगस्त 2022। 3 अगस्त और 4 अगस्त, ये दो दिन वोकेशनल कोर्स की परीक्षाएं होंगी। चूंकि 25 कोर्स वोकेशनल में निर्धारित किए गए हैं, एक ही दिन में सारे कोर्स पेपर संभव नहीं है, इसलिए दो दिन इनका समय रखा है, 3 अगस्त और 4 अगस्त। इनमें आपके वोकेशनल कोर्स की परीक्षा होगी और इसके लिए भी आपको 2 ही घंटे मिलेंगे लिखने के लिए। ये लिखित होगी, इसमें ओएमआर सीट नहीं मिलेगी, आपको लिखना होगा, लेकिन समय रहेगा 2 घंटे। पेपर वही उसी तरह का होगा, 3 अति लघु उत्तरी, तीन लघु, चार लघु उत्तरी और 2 निबंधात्मक, समय 2 घंटे। और जो मुख्य विषय पेपर अपने हैं उनमें हमें 3-3 घंटे का समय रहेगा और पेपर का स्वरूप वही होगा, 3 लघु उत्तरी, अति लघु उत्तरी, 4 लघु उत्तरी और 2 निबंधात्मक। और इनमें शब्द सीमा भी निर्धारित, जो मेजर सब्जेक्ट है, माइनर सब्जेक्ट है और ओपन इलेक्टिव सब्जेक्ट है, इसके लिए समय शब्द सीमा निर्धारित है। जो अति लघु उत्तरी प्रश्न है उसको आपको मिनिमम 50 शब्दों में उसका आंसर लिखना है, और जो लघु उत्तरी है उसमें आपको 200 शब्दों में उसका आंसर लिखना है, और जो दीर्घ उत्तरी है उसमें आपको कम से कम 500 शब्दों में अपना आंसर लिखना होगा, यानी शब्द सीमा उसमें आपको इतनी रखनी होगी। तो ये टोटल जो time table है ये आपका BA first year का time table है। अब हम BSc का time table देखें, यहां देखें चार्ट में देखिए BSc के लिए। तो BSc के लिए आपकी जो परीक्षा है वो 9 जुलाई से प्रारंभ होगी। 9/7 को आपका BSc का पेपर है और इसमें मेजर सब्जेक्ट दिया गया है। मेजर जो भी आपका हो, जूलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री, फिजिक्स जो भी है, तो वो आपका 9 जुलाई को है। और दूसरा मेजर सब्जेक्ट जो है वो 14 जुलाई को है। क्योंकि BSc में कम पेपर होते हैं इसलिए उसमें 2 ही दिन मेजर सब्जेक्ट के लिए रखा गया है। और उसके बाद आपका 16 तारीख को माइनर सब्जेक्ट है। ये देखिए आप, ये 16 तारीख को माइनर सब्जेक्ट है। और फाउंडेशन कोर्स की जो परीक्षा है वो आपकी 19/7 और 21/7 को रहेगी। यहां मैं आपको एक विशेष जानकारी ये देना चाहूंगा, जो बच्चे BSc first year में इस साल बैठे हैं, जो BA first year वाले बच्चे हैं, उनका टाइम रहेगा, परीक्षा का टाइम जीवाजी विश्वविद्यालय का, वो सुबह 10 बजे से 1 बजे तक का रहेगा BA first year के लिए। और जो BSc first year के विद्यार्थी हैं उनके लिए टाइम रहेगा दोपहर 3 बजे से 6 बजे तक का। ये आपको मेजर, माइनर, ओपन इलेक्टिव और फाउंडेशन कोर्स के लिए टाइम रहेगा।
अब BSc first year वाले जो बच्चे हैं, उनका वैकल्पिक विषय का जो समय है, ओपन इलेक्टिव वाला जो समय है, वो समय आपका 10 बजे से 1 बजे सुबह रहेगा। इसका विशेष ध्यान रखें। BA फर्स्ट ईयर वालों का तो है ही 10 से 1, वो उनके time table में ही है। लेकिन जो BSc first year वाले बच्चे हैं, जो 3 से 6 की परीक्षा दे रहे हैं, वो वैकल्पिक विषय के पेपरों की परीक्षा सुबह 10 बजे से 1 बजे के बीच उन्हीं सेंटरों में जाके देंगे जहां BA फर्स्ट ईयर या अन्य परीक्षा, जो जो आपके कॉलेज में परीक्षा हो रही है सुबह, आप ही के कॉलेज में, सेंटर आपका ही रहने वाला है, ये नहीं कि दूसरे किसी सेंटर में जाना है। आपका जो परीक्षा सेंटर है जहां आपने 3 से 6 में परीक्षा दी है, उसी सेंटर पे सुबह 10 से 1 बजे के बीच में आपको अपने वैकल्पिक पेपर की परीक्षा देनी होगी। तो BSc first year वालों को विशेष रूप से इस बात को ध्यान रखना चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं हो कि आपकी परीक्षा तो सुबह हो गई और आप दोपहर में पहुंचे के साथ पेपर, तो वहां पेपर ही नहीं। तो इसलिए आपका जब वैकल्पिक पेपर हो, ओपन इलेक्टिव पेपर हो, तो आप अपने समय का विशेष रूप से ध्यान रखें कि वो पेपर सुबह 10 बजे से 1 बजे के बीच में होगा। तो मैं समझता हूं time table के बारे में आज मैंने बहुत सारी चर्चा आपसे की है। आपकी किसी प्रकार की कोई और जिज्ञासा है, परीक्षा से संबंधित आप और कुछ जानकारी लेना चाहते हैं, तो आप Itihas vimarsh में इसी चैनल पर कमेंट्स बॉक्स में जाकर मुझसे अपनी चर्चा कर सकते हैं। उसकी जानकारी मैं आपको दूंगा जो मेरे पे संभव होगी। साथ ही साथ यदि ये जानकारी आपको अच्छी लगती है और आपको लगता है कि आपके कई सारे मित्र या कई और साथी फर्स्ट ईयर की परीक्षा दे रहे हैं, BA या BSc की, उनके लिए ये time table बताना जरूरी है। गांव देहात में रहते हैं तो आप उनके साथ इनको शेयर कर सकते हैं, इस जानकारी को शेयर कर सकते हैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने फेसबुक पेज पे, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर, जहां आप हैं, जिस भी आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हैं, वहां आप ये जानकारी शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसकी जानकारी हो, क्योंकि बच्चों को time table समझने में प्रॉब्लम हो रही है। साथ ही साथ यदि आप अभी तक Itihas vimarsh से जुड़े नहीं हैं, आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप Itihas vimarsh को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ बेल आइकन दबाएं और ऑल के ऑप्शन पर जाएं, जिससे Itihas vimarsh के इस प्लेटफॉर्म पर, यूट्यूब की इस चैनल पर आपको मैं जो सामग्री लाता हूं, शिक्षा से संबंधित, एनएसएस से संबंधित या पर्यटन से संबंधित या आपके रोजगार इत्यादि के संबंध में जो चर्चा मैं करता हूं समय समय पर, वो आपको सबसे पहले मिले। खासतौर पर कॉलेज गोइंग बच्चों के लिए Itihas vimarsh से जुड़ना चाहिए, क्योंकि वो उनके लिए बहुत लाभप्रद रहने वाली है। तो आप इससे जुड़ें।
साथ ही अगर आपको time table देखना है तो time table Itihas vimarsh के कम्युनिटी पर मिलेगा। आपको ये BA first year का और BSc first year का time table Itihas vimarsh के कम्युनिटी पर भी मिलेगा। आप चाहें तो वहां जाकर अपने time table को देख सकते हैं, यदि आप तो time table चूक जाएं तो। और मैं आपसे ये विशेष रूप से कहना चाहूंगा चलते चलते कि आप Itihas vimarsh के माध्यम से और अन्य माध्यम से जो जानकारी ले रहे हैं वो तो लें, साथ ही साथ अपने स्तर पर उस जानकारी को पुख्ता कर लें, पहले जान लें, क्योंकि फर्स्ट थिंग then do, पहले आप विचार कर लें, देख लें, तभी कोई काम करें। कई बार क्या है, आधी अधूरी जानकारी यहां से मिलती है और आपका नुकसान हो जाता है। मैंने पिछले वीडियो में चर्चा की है, एक बच्चे का पेपर छूट गया क्योंकि उसने पूरी जानकारी ली नहीं, अधूरी जानकारी सुनी और उस वजह से उसका पेपर छूट गया। तो आप पूरी जानकारी यहां भी लें, साथ ही साथ खुद सुनिश्चित करें और फिर अपनी परीक्षाओं की तैयारी करें। तो मैं आपको बहुत शुभकामनाएं देता हूं, आप अपनी परीक्षाओं में सफल हों। इसी प्रकार Itihas vimarsh से आप जुड़े रहें। आपने ये वीडियो पूरा देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।